गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? होप सो सब अच्छे होंगे। आज हम देखेंगे 23 नवंबर 2018 के महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण करंट अफेयर कौन कौन से हो सकते हैं। नवंबर का ये आखिरी आखिरी दिन और आज हम कौन कौन सी न्यूज़ डिस्कस करने वाले हैं, तो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहली न्यूज़ है that is very good initiative, और ये एक ऐसी न्यूज़ जो हमें पता होनी चाहिए और इसके लिए तो गवर्नमेंट को अप्रिशिएट भी किया जाना चाहिए। क्या न्यूज़ है कि गवर्नमेंट का जो ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट मिनिस्ट्री है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, यानी कि जो प्रकाश जावड़ेकर जी का जो मंत्रालय है, प्रकाश जावड़ेकर जी का जो मंत्रालय है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय, वो एक परियोजना लेकर आ रहा है और उस परियोजना का नाम क्या है? संगम परियोजना। क्या नाम है? संगम परियोजना। संगम परियोजना। और इसकी शुरुआत की गई है 27 नवंबर 2018 से। और ये परियोजना क्या है कि जो पहली क्लास से लेकर के और बारहवीं क्लास तक के जो छात्र हैं उनको भारत की जो संविधान की आठवीं अनुसूची के अंदर जो 22 भाषाएं, कितनी भाषाएं आठवीं अनुसूची के अंदर अपन देखेंगे कि शुरुआत में कितनी भाषाएं थी, वो सारे के सारे फैक्ट्स अपन कवर करेंगे। लेकिन ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय ये प्रोजेक्ट लेकर क्या है, प्रोजेक्ट संगम या भाषा संगम, जिसके तहत भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं को कक्षा एक से लेकर के कक्षा बारहवीं बारहवीं तक के बच्चों को सभी 22 भाषाओं का बेसिक ज्ञान प्रोवाइड कराया जाए। तो that is very good initiative. क्यों? क्योंकि अगर हम साउथ इंडिया में जाते हैं तो वहाँ पर हमें भाषा की प्रॉब्लम आती है। अगर साउथ इंडिया को इधर नॉर्थ इंडिया में आता है तो एक डाइवर्जेंट क्रिएट होता है कि भाई उधर लैंग्वेज प्रॉब्लम, तो इससे क्या है कि देश को एक कम्युनल हारमोनी तो मिलेगी, साथ में लैंग्वेज हारमोनी भी मिलेगी और इससे क्या है कि एकता को बढ़ावा मिलेगा। तो इस कौन सी परियोजना है, परियोजना का नाम ध्यान रखना, भाषा संगम परियोजना। और कौन शुरू कर रहा है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय शुरू कर रहा है। किसके लिए शुरू कर रहा है? कक्षा एक से लेकर कक्षा बारह तक। अब इस परियोजना के बारे में थोड़ी देख लेते और कौन कौन से पॉइंट है। ये परियोजना जो हिंदी अंग्रेजी के अलावा जनरली हम हिंदी अंग्रेजी दो लैंग्वेज पढ़ते हैं, तीसरी संस्कृत, संस्कृत को इतनी भाषा है नहीं कि वर्बली अपन उसको यूटिलाइजेशन करते हैं, एम आवाम एम ऐसा कुछ यूटिलाइजेशन we are not doing, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि छात्र इस परियोजना के तहत हर भाषा के कितने वाक्य सीखेंगे, पांच वाक्य सीखेंगे और प्रार्थना के समय इन पांच वाक्यों को बोलना पड़ेगा। तो दैट इज वेरी गुड. और इन्हीं पांच वाक्यों के माध्यम से वो अपने घर जा करके अपने अभिभावक से, माता पिता, चाचा चाची, दादा दादी, इनसे बातचीत करेंगे। और स्कूलों में प्रतिदिन जो पांच वाक्य सिखाए जाएंगे उसका वीडियो बनाएगा स्कूल और वो सीबीएसई की साइट पर उसको अपलोड किया जाएगा। ये योजना सीबीएसई से अलाइड स्कूलों के लिए जा रही है, जो भी विद्यालय सीबीएसई से संबंधित है उन विद्यालयों में ये भाषा संगम योजना शुरू की जाएगी। और उसमें पाँच पाँच लेन, इसके अंदर बाईस भाषाओं को के बारे में पांच पांच वाक्य सिखाए जाएंगे। संविधान के आठवीं अनुसूची में भाषाओं को सम्मिलित किया गया है। शुरुआत में हमारा जब संविधान लागू हुआ था तो उसमें चौदह भाषाएं थीं। उसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी भाषा शामिल कर ली गई, यानी कि पंद्रह भाषा हो गई। उसके बाद में उन्नीस सौ बानवे में और दो हज़ार चार में, कब कब? उन्नीस सौ बानवे और दो हज़ार चार में। उन्नीस सौ बानवे के अंदर भाषा शामिल की गई कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली।
यानी कि आप इसको याद रख सकते हो मन में के, मन एम एन मन के, मन के, मन के से याद रख सकते हो मणिपुरी, कोंकणी और नेपाली, ये तीन भाषाएँ कब शामिल की गई? उन्नीस सौ बानवे के अंदर। और 2004 के अंदर शामिल की गई बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। इसको याद रख सकते हो बी डी एस, बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली, बी डी एस में बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली। और शुरुआत में याद रख सकते हो कोंकणी, मन में के, मणिपुरी, कोंकणी और नेपाली। और सड़सठ में कौन सी सिंधी भाषा। इस तरह से बाईस भाषाएँ भारत की आठवीं अनुसूची के अंदर शामिल है। क्या राजस्थानी भाषा शामिल है? नहीं, राजस्थानी भाषा इसके अंदर शामिल नहीं है। कौन कौन सी है? देखो, हिंदी है, असमिया है, बंगाली है, बोडो है, तमिल है, तेलुगु है, उर्दू है, गुजराती है, कन्नड़ है, कश्मीरी है, कोंकणी है, मैथिली है, मलयाली है, मणिपुरी है, मराठी है, नेपाली है, ओडियाई, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, डोगरी। तो इसमें एक खास बात ये भी ध्यान रखना है कि इसके अंदर अंग्रेजी भी शामिल नहीं है, ठीक है। इन बाईस भाषाओं में अंग्रेजी भी शामिल नहीं है। तो भाषा संगम परियोजना के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगली जो न्यूज़ है कि ये भी एक अच्छी न्यूज़ है। ये एक अच्छी न्यूज़ इसलिए है कि भाई शुरुआत के अंदर तो हम एक जीबी डाटा से काम चला लेते थे एक महीने के अंदर पाँच सौ एम बी से सफिशिएंट, और आजकल तो एक जीबी से लट जाता है, डेढ़ जीबी से लट जाता है, और फिर मान लो डाटा रात को ख़त्म हो गई तो फिर नींद नहीं आती, ठीक है। तो वो उस तरह की समथिंग लाइक दैट प्रॉब्लम, यानी कि मोबाइल से तो है कॉल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि मोबाइल में बैलेंस नहीं, डाटा पैक होना ज़रूरी है। तो ये चीन का भाई आया है, चीन का एक कंपनी, प्राइवेट कंपनी ने घोषणा की है कि भाई 2026 तक, 2026 तक वो इस तरह के सैटेलाइट लॉन्च करेगी, पूरी दुनिया के अंदर फ्री वाईफाई अवेलेबल हो जाएगा, पूरी दुनिया के अंदर फ्री वाईफाई अवेलेबल कराएगी। कौन से देश की कंपनी? चीन की कंपनी, ठीक है। कब तक अवेलेबल कराए देगी? पूरी तरह से 2026 तक। कितने सैटेलाइट छोड़ेगी? दो सौ बहत्तर सैटेलाइट छोड़ेगी, ठीक है। काम करना कब शुरू कर देगा इसका प्रोजेक्ट? 2020 से इसका प्रोजेक्ट शुरू कर देगा काम करना, और 2020 तक ये 10 सैटेलाइट पहुंचा देगी। इस कंपनी का नाम भी हमें पता होना चाहिए क्योंकि इतनी बढ़िया फैसिलिटी ये लेकर आ रहे हैं। तो लिंक श्योर, कौन सी कंपनी है? लिंक एल एन की S U R, link sure company. तो लिंक श्योर कंपनी ये मुफ्त वाईफाई देने का इसने घोषणा की है और दो सौ बहत्तर सैटेलाइट के माध्यम से 2026 तक, तो ये अपने को ध्यान रखना है। अगली जो न्यूज़ है वो क्या है कि भाई महाराष्ट्र के अंदर मराठाओं को 16% अलग से आरक्षण दे दिया गया है और इस आरक्षण देने से महाराष्ट्र के अंदर जो आरक्षण है वो हो गया 68%। और जो सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है उसके अनुसार आरक्षण कभी भी 50% से ज़्यादा नहीं हो सकता। तो वो तो अब कोर्ट में जाएगा केस क्या होगा वो, that is not our purpose. Our purpose ये है कि भाई भारत के संविधान के कौन कौन से अनुच्छेदों में आरक्षण की बात की गई, ये एग्जाम के पर्सपेक्टिव से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो वो अपन देखते हैं कौन कौन से अनुच्छेद के अंदर बात की। तो जो हमारे नीति निदेशक तत्व है, नीति निदेशक तत्व जो संविधान के भाग चार के अंदर है नीति निदेशक तत्व, उनके अंदर आर्टिकल छियालीस में, अनुच्छेद छियालीस के अंदर बात की गई कि भाई सरकार इस तरह से समाज के कमजोर वर्ग, अनुसूचित जाति या जनजातियों को शैक्षणिक और आर्थिक हितों को ध्यान में रखते हुए और उनको शोषण से संरक्षित रखेगा, यानी कि उनको रिजर्वेशन दे सकता है तो छियालीस की। इसके अलावा जो हमारे मूल अधिकार है संविधान के भाग तीन के अंदर, उसके अंदर शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण की तो बात कौन से आर्टिकल में की है? पंद्रह में। और जो सेवाओं में यानी कि नौकरी में आरक्षण की बात कौन से आर्टिकल में की गई? सोलह के अंदर। सोलह में नौकरी में और पंद्रह में स्कूलों में, इन आर्टिकल्स के अंदर बात की है, ठीक है। और छुआछूत की हनन की बात की है भाई, छुआछूत निषेध कौन से आर्टिकल में किया गया है? सत्रह में। तो ये भी अपने को ध्यान में रखना, पंद्रह, सोलह, सत्रह, सत्रहवें आर्टिकल में छुआछूत को मनाही की गई है भारतीय संविधान के अंदर। अगली जो न्यूज़ है वो क्या है कि भाई यूनिसेफ ने, United Nation Child Emergency Fund, UNICEF ने एक रिपोर्ट जारी किया। उस रिपोर्ट का नाम क्या है? वैश्विक पोषण रिपोर्ट, ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट। और वैश्विक पोषण रिपोर्ट क्या बताती है कि भाई विश्व में पोषण की क्या स्थिति है, यानी कि पूरा न्यूट्रिशन मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, केवल रोटी खा रहे हैं यही न्यूट्रिशन नहीं है, न्यूट्रिशन प्रॉपर है या नहीं है। इस रिपोर्ट का कौन सा संस्करण है? पहली बात तो ये पांचवा संस्करण है। दो हज़ार तेरह से nutrition for growth N four G सम्मेलन हुआ था, न्यूट्रिशन फॉर ग्रोथ सम्मेलन दो हज़ार तेरह से। तो 2013 से इस रिपोर्ट का पब्लिकेशन शुरू हो गया था और अभी इस बार इस कौन सा संस्करण आया? पांचवा। तो अपने पता होना चाहिए कि वैश्विक पोषण रिपोर्ट कौन जारी करता है? यूनिसेफ जारी करता है। अब इसके अंदर सबसे जो डिसअपॉइंटिंग बात है, डिसअपॉइंटिंग बात यह है कि भाई स्टंटिंग के मामले में, स्टंटिंग क्या होती है? स्टंटिंग होती है कि ग्रोथ नहीं होनी, यानी कोई बच्चे की हाइट है उसकी उम्र के हिसाब से नहीं बढ़ रही है तो उसको बोलते हैं स्टंटिंग। क्या बोलते हैं? स्टंटिंग। वो स्टंटिंग नहीं, बाइक चला करके बाइक उठाना, वो स्टंटिंग नहीं, ग्रोथ को नहीं हो रही वो स्टंटिंग। इसमें विश्व के सबसे ज़्यादा खराब स्थिति है हमारे भारत देश की, मान की छियालीस पॉइंट छः मिलियन बच्चे स्टंटिंग से पीड़ित हैं। इसके अलावा वेस्टिंग, वेस्टिंग मतलब कि एक तरह से बच्चों के अंदर पूरी तरह से प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं आना और उनके अंदर थकान का होना, ठीक है, या फिर पोर्ट बेली होना, उसको बोलते हैं वेस्टिंग। उसमें भी भारत क्या है, स्टंटिंग और वेस्टिंग में भारत विश्व में टॉप पोजीशन पर है, जो एक तरह से हम इसको सही नहीं कह सकते। तो इसके लिए सुझाव दिया गया भाई कुपोषण को सभी रूपों को समाप्त करने के लिए एकीकृत दृष्टिकोण अपनाया जाए, एकजुट होकर के काम करना चाहिए, ठीक है। प्रमुख क्षेत्रों की पहचान की जानी चाहिए, उसके आवश्यक डाटा को प्राथमिकता दी जानी चाहिए, पोषण कार्यक्रमों को वित्त पोषण में वृद्धि की पैसा लगाया जाना चाहिए, ठीक है, और सभी को बेहतर प्रतिबद्धताओं को अपनाया जाना चाहिए। इसके अलावा राष्ट्रीय जैव ईंधन पॉलिसी, तो पहली बात तो ये अपने को पता होना चाहिए, कई बार तो ऐसे पूछ लिया जाता है कि नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी कब जारी की गई, तो 2018 के अंदर नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी जारी की गई। और इस पॉलिसी के तहत क्या कहा गया कि भाई गन्ने का रस, चीनी युक्त सामग्री, स्टार्च युक्त सामग्री, क्षतिग्रस्त जो अनाज है जैसे गेहूं, टूटे चावल, सड़े हुए आलू से एथेनॉल उत्पादन हेतु कच्चे माल को, यानी कि एथेनॉल का उत्पादन हम चीनी युक्त सामग्री से भी, स्टार्च युक्त सामग्री से भी, क्षतिग्रस्त अनाज से भी एथेनॉल का उत्पादन किया जा सकता है। कौन सी पॉलिसी के तहत? राष्ट्रीय जैव ईंधन पॉलिसी के तहत। ये तो एक बात हुई, 2018 में ये जारी की गई। इसके अलावा जैव ईंधन जो है, जैव ईंधन जो बायोफ्यूल है, बायो रिसोर्सेज है, यानी कि जैव स्रोत से जो ईंधन मिलता है जैव ईंधन को चार पीढ़ियाँ होती है। कौन कौन सी पीढ़ी? पहली पीढ़ी का जो जैव ईंधन है उसके अंदर आता है बायो एथेनॉल और बायोडीजल, ठीक है।
दूसरी पीढ़ी उसको बोलते हैं विकसित जैव ईंधन। दूसरी पीढ़ी के जैव ईंधन के अंदर आता है एथेनॉल और जो निगम का ठोस कचरा, ठीक है। तीसरी पीढ़ी के जैव ईंधन के अंदर आता है बायो सीएनजी, ठीक है। तीसरी पीढ़ी के अंदर कौन सा आता है? बायो सीएनजी। दूसरे के अंदर कौन सा आता है? एथेनॉल। और पहली पीढ़ी के अंदर बायो एथेनॉल, बायोडीजल आता है, ठीक है। अब इसके से क्या फायदा हो किसानों को उनके उत्पाद का उचित मूल्य नहीं मिलने का खतरा होता है। इसको ध्यान में रखते हुए रखते हुए इस नीति में राष्ट्रीय जैव ईंधन समन्वय समिति की मंजूरी से एथेनॉल उत्पादन के लिए अधिशेष अनाजों की, यानी कि किसान भाई को यदि मान लो मार्केट में सही दाम नहीं मिल रहा तो अभी तक तो वो क्या करता था कि भाई सड़क पर बखेर दिया माल को। अब ऐसा नहीं है कि अगर मान लो उसका गेहूं है, सड़े हुए आलू है, टूटे हुए चावल है, तो वो इसे इधर बेच सकता है मार्केट के अंदर और वहाँ से क्या बन जाएगा, पेट्रोल डीजल उससे बन जाएंगे, ठीक है। ये बात कही गई कि इसके अंदर राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति 2018 के अंदर। इसके अलावा एक कोकण युद्ध अभ्यास चल रहा है, कोकण युद्ध अभ्यास 2018 कौन से देशों के मध्य चल रहा है? तो भारत और ब्रिटेन की नौसेनाओं के बीच जो युद्ध अभ्यास है उसको बोलते हैं कोकण। इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 2004 से। तो अपने को इतना ही ध्यान रखना है कि भाई कोकण युद्ध अभ्यास किस कौन से दो देशों के बीच है, इंडिया और ब्रिटेन के बीच, और उनके भी कौन सी सेनाओं के बीच, नेवीज के बीच, नौसेनाओं के बीच में कोकण युद्ध अभ्यास और 2004 से इसकी शुरुआत हुई। इसके अलावा जो अगली जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है that is very very important news कि भाई रेगे संगीत, कौन सा संगीत? रेगे संगीत। पहली बात तो ये रेगे संगीत कहाँ का है? तो ये जमैका का है, वेस्ट इंडीज के जमैका का ये रेगे संगीत है। और इसका एक कलाकार है बोबो मोर्ले, बॉब मोर्ले, कौन सा मोर्ले? बॉब मोर्ले रेगे संगीत का एक कलाकार है और ये जमैका का संगीत है। इसको यूनेस्को ने अपनी अमूर्त विरासत में स्थान दिया है। बॉब मोर्ले संगीत, रेगे संगीत को अपनी अमूर्त विरासत में स्थान दिया किसने? यूनेस्को ने। अब ये अमूर्त विरासत क्या होती है, हेरिटेज साइट क्या होती है? तो यूनेस्को ने 2003 में यूनेस्को की महासभा ने एक अंतर्राष्ट्रीय संधि के रूप में कहा कि भाई केवल और केवल जीवित वस्तु या फिर ऐसे स्मारक वगैरह ही नहीं, मूर्त स्थान स्मारक वस्तु ही नहीं, बल्कि जो परंपराएं हैं, जो परंपराएं और जीवंतता बीतते ज्ञान कौशल से जुड़े हैं, उनको अमूर्त विरासत में शामिल करो। कौन कौन जैसे प्रथा है, ठीक है, प्रतिनिधित्व है, अभिव्यक्ति है, ज्ञान और कौशल तथा उनसे जुड़े उपकरण, वस्तुएं, कलाकृतियों, सांस्कृतिक स्थानों से जो विभिन्न समुदाय, समूह और व्यक्तियों अपनी संस्कृत विरासत का एक भाग मानते हैं, ठीक है, जो मतलब अमूर्त है, इमोर्टल है, ठीक है, प्रतिनिधित्व, अभिव्यक्ति है, ज्ञान कौशल है, तो वो ऐसे मूर्त रूप से आप उसको देख नहीं सकते, बट वो है, तो उसको अमूर्त विरासत स्थल की शुरुआत कब की? दो हज़ार तीन, तीन में। और इस बार किसको शामिल किया? रेगे। भारत की कौन कौन सी विरासत स्थल इसके अंदर शामिल है अमूर्त में? एक तो कुंभ का मेला, कुंभ का मेला इसमें शामिल है। पंजाब के ठठेरा समुदाय, ठठेरा जो गांव के अंदर बर्तन बेचने वाला समुदाय, उसके, उसको अभी इसके अंदर शामिल किया गया अमूर्त विरासत। इसके, इसके अलावा संकीर्तन, जो कीर्तन होता है, इसके अलावा लद्दाख का बौद्ध ग्रंथों का मंत्रोच्चार भी इसके अंदर शामिल है। इसके अलावा छाऊ नृत्य, हमारा राजस्थान का कालबेलिया नृत्य, कट्टियोट्टम नृत्य, केरल का संस्कृतम, मुडियट्टम वैदिक मंत्रोच्चार की परंपरा, Ramlila, Navroz, Navroz that is very important, Navroz Parsi जो नववर्ष होता है उसको बोलते हैं नरोज। और इसके अलावा रम्माण, गढ़वाल जो हिमालय के अंदर गढ़वाल रहते हैं, उनका जो धार्मिक उत्सव होता है उसको बोलते हैं रमाण। तो ये भी अमूर्त स्थल के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में शामिल है। कौन? रमाण। रमाण भी अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में क्या है? शामिल है। तो ये अपने को ध्यान में रखना है कि भाई रमण है, कालबेलिया है, नरोज है, तो राजस्थान का तो कालबेलिया इसके अंदर शामिल है, मुडियन है, कटियाट्टम है, कुंभ मेला है, और इस बार किसको शामिल किया गया? रेग, रेगे संगीत को, जो जैमेका की संगीत विधि विधा है। तो ये थी आज की लेक्चर। आज के सवाल कौन कौन से हैं? कल बहुत सारे लोग रेगुलर रहे, लेकिन सभी से रिक्वेस्ट है कि भाई रेगुलर जरूरी है, रेगुलरिटी इज मस्ट नेसेसरी, ठीक है। That is humble request and ये डायरेक्शन मानो या रिक्वेस्ट मानो, बट रेगुलर हो। पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि भाई यूनेस्को ने अपनी अमूर्त विस्थल, अमूर्त विरासत स्थल के रूप में या अमूर्त विरासत के रूप में किस देश के संगीत को शामिल किया है, किस देश के संगीत को शामिल किया है और उस संगीत का नाम क्या, उस म्यूजिक का नाम क्या है, पहला क्वेश्चन। दूसरा, यूनेस्को की अमूर्त विरासत में राजस्थान की कौन सी परंपरा शामिल है, राजस्थान की कौन सी परंपरा शामिल है यूनेस्को की अमूर्त विरासत में। तीसरा क्वेश्चन, विश्व पोषण रिपोर्ट, विश्व पोषण रिपोर्ट कौन जारी करता है, विश्व पोषण रिपोर्ट कौन जारी करता है। चौथा क्वेश्चन, भाषा संगम, भाषा संगम परियोजना, भाषा संगम परियोजना कौन से मंत्रालय के अधीन चलाई जाएगी, भाषा संगम परियोजना कौन से मंत्रालय के अधीन चलाई जाएगी। तो होप सो आप सब लोग इससे जुड़ेंगे और जल्दी से जल्दी रिप्लाई करेंगे। और हमारे चैनल दिसंबर से 1000 सब्सक्राइबर की ओर हम मार्च करेंगे और उसमें आप होप सो सब सहयोग करेंगे। Thank you, thank you so much.